करते हैं कि आपकी तयारी बहुत बैटरीन चल रही होगी तो फस्ट अफॉल आज का हमारा जो टॉपिक है वो रिगार्डिंग 67 BPSC मेंस इस्पेशल स्रीज को ले करके है और इस्पेशली आज हम बात करेंगे इस्पेशली आज का पार्ट GS1 में आपका डेवलाप्मेंट और इंडिन प्रेस के रिगार्डिंग सबस्ट आप डिवलाप्मेंट ऑफ इंडिन प्रेस के रिगार्डिंग क्या वो early regulations था देन इसके साथ साथ हिंदुस्तान का first newspaper कौन चा था कब उसको bang किया गया देन इसके regarding अलग-अलग contributions newspaper का especially development of Indian press के in between क्या-क्या important contributions हुआ especially Indian National Congress के propaganda में हमारे Indian press का क्या वो important roles था तो ऐसे ही important बातों को discuss करते हुए हमारे इस series में answer writing का practice को भी mind में रखते वे एक questions का में मैं discuss करूँगा और उसके according 2D points आपको कैसे रहना है जो आपके BPSC mains में काफी help करेगा तो overall कुछ additional informations और कुछ important contents को ले करके चलेंगे आप एक copy पे important notes बना लीजिए आज को जो series है वो काफी important होने वाला है मेरे वीडियो के end तक आप जरूर बने वे रहे हैं तो first of all अगर हम बात करेंगे development of press in India का तो आपको यह remember रखना है कि काफी important प्रेस का रोल था हमारे national movements में हमारे देश की अजादी के लिए तो बात किया जाए कि पहला वो कौन सा newspaper था और वो कब स्टार्ट हुआ और कब वो बैन हुआ तो इसके regarding आपको रिमेंबर रखना है कि 1780 में बेंगॉल गैजेट या कैलकेटा जनरल आडवर्टाइजर नाम का जो निस्विपर है उसका introduction हुआ 1780 में यह आपको रिमेंबर रखना है अच्छा इसको इंट्रोड्यूस करने बन किया गया कब 1872 में तो आपको एयर बहुत ज्यादा इंपॉर्डट है यह आपको रिमेंबर रखना है देन इसके साथ साथ जब बेंगॉल गैजेट या कैलकेटा जनरल अडवर्टाइजर जो निउस्पेपर थी जो पहला निउस्पेपर थी जिसको 1872 में सीज किया ग इसे कई सारे इंपॉर्टेंट निउस्पेपर है जो बाद में फिर आई मनलब के आफ्टर बेंगॉल गैडेट्स के बाद जिसको सीज कर दिया गया था तो इस प्रॉब्लम्स की वज़ा से और डेवलप्मेंट ऑफ इंडिन प्रेस की वज़ा से जो कई सारे ब्रिटिस के जो ऑफिशर्स थे वो काफी वरीड हो गया कि अगर हम लोगों का जो इनफॉर्मेशन से वो लंडन हमारा हेट ऑफिस ना पहुंच जाए हमारा कर्तूत वह है उसका भांडा ना फूड़ जाए तो इसको लेकर कि कई सारे इंपॉर्टेंट रूस और रेगुलेशन लाया इंपॉर्टेंट लीडर्स थे उनका नाम जिन्हों ने यह शुरुवात किया और धिरे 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 क्या हुआ कि इंडियन प्रेस का डिवलप्मेंट हुआ बाद में जाकर के वर्नाकूरल प्रेस आक्ट आया 1888 के आसपास तो उस एक्स में क्या वह को किस तरह से आपको में संसर राइटिंग में अपना जो है अंसर लिखना है तो बात किया जाए अगर अर्ली रेगुलेशन का तो फर्स्ट अफॉल एक जो पहला इंपॉर्टेंट अक्ट था सेंसर्शीप और प्रेस आक्ट 1799 यह आपको रिमेंबर रखना है कभी कभी यह कोशन आ जाता है कि 1799 का जो सेंसर्शीप प्रेस आक्ट है यह किस पिरिएड में आया तो आपको रिमेंबर रखना है लॉर्ड वेलेजली ने इसको इनक्टेड किया था और बात में जाकर के फिर कई सर और भी इंपॉर्टेंट आक्ट आया जैसे आपका लाइसेंसिंग रेगुलेशन आक्ट 1823 यह काफी ड्रैकॉनियन आक्ट था इस एक्ट में क्या था कि कोई भी माल लीजिए कि अगर प्रेस स्टार्ट कर रहा है या फिर प्रेस को यूज कर रहा है विदॉट लाइसेंस तो एक पीनल ओफिंस होगा इसके रिगार्डिंग बाद में जाकर के यह जो कानून है यह फिर एक्स्टेंड हुआ कहां पर कई सारह इंपॉर्टिंट जनरल्स में पैंप्लेट्स में बुक्स में भी ता करके विदॉट लाइसेंस विदॉट पर्मिशन को भी अपना आर्टिकल्स को जो है ना चाप पाए तो एक न्यूस फ्यफिपर था अपका मिरातुल अकबर मिरातुल अकबर के नामसे जिसके फबिस्वीर कौन थे राम मंहन रॉय जिनों ने अपना पुल्स को स्टॉप किया तो यहां से कोशन आ सकता है कि मिरातु अकबर किस इसकी फब्लीकेशन थी तो इसके बाद है c इसका नाम था प्रेस एक्ट है इसका नाम था प्रेस एक 1835 और इसको उन talking मेल्ट कालफ एक्ट भी कह सकते हैं जो काफि इस कानून ने पिछले कानून को रिपिल्ड किया खतम किया 1823 का जो कानून था Registration Act के नाम से Licensing Regulation Act के नाम से जो था उसको रिपिल्ड किया गया अब यहां पर सवाल होता है कि मेट काल्फ कौन थे तो यह Governor General थे from 1835 से आपका 1836 तक यह आपको रखना है जिनों ने 1823 का जो Licensing Regulation Act था उसको रिपिल्ड किया फिर एक नया प्रेस का कानून लाया 1835 में जो आपको रिमिंबर रखना है दिन इसके साथ एक और important point है कि मेट काल्फ को जो गवर्नर जनरल थे 1835 में इन्हें लिबरेटर लिबरेटर ऑफ इंडियन प्रेस भी कहा जाता है लिबरेटर ऑफ इंडियन प्रेस यह काफी important facts है जो आपके सेवेन के मलब के मीड में जब रिवॉल्ट हुआ उसके बाद में लाइसेंसिंग एक 1857 और फिर यह जो लाइसेंसिंग आक्ट 1857 का था इसके पाद एक और important कानून आया आपका registration आक्ट 1867 जो आपको remember रखना है तो यह तो बात था registration आक्ट 1867 तो यह तो बात था अब तक का के early regulations क्या था हमारे प्रेस को लेकर के जिसमें अलग-अलग कानून आई अलग-अलग गवर्नर जनर्र ने अपना-पना जो है लौ बनाया और फिर्स्ट कहां से शुरुआत हुआ क्या important था क्या नहीं था यह सारा कुछ important आपको remember रखना है जो आपके upcoming examinations में काफी help करेगा बात किया कई सारा important newspaper और इसके regarding related persons का जिन्होंने उस newspaper का शुरुआत किया तो मेनी कई सारा ऐसा important newspapers था जिन्होंने फेरले जर्नलिजिम किया फेरले जर्नलिस्ट करके कई सारा information को उजागर किया लोगों तक मास तक पहुचाया गौर्निमेंट के फेलाने में ज्यादा contributions की फिर बाद में जाकर के नैशनलिजिम कभी concept जिरिद्रे आया जिसमें कई सारा important newspaper जैसे आपका हिंदू newspaper दिन इसके साथ साथ आपका स्वादेश आमित्रन स्वादेश आमित्रन अब यह स्वादेश आमित्रन यह किसके अंडर में था तो जी सुब्रमानिया आयर जी के अंडर में था जी सुब्रमानिया आयर यह आपको रिमेंबर रखना है नाम उसके बाद फिर आपका एक नियूस प्रिपर था दी बेंगॉली जो सुरिंद्रनार बैनर जी दी बेंगॉली जो आपका सुरिंद्रनाथ बैनर जी के अंडर में था दिन आपका वाइस ओफ इंडिया ये दादा भाई नौरू जी के अंडर में था वाइस ओफ इंडिया कई सारा important information आपको note करते रहना जो बाकी बहुत जादा important है आपके examinations के लिए बाद में जाके एक newspaper आया आपका अमरिता बजार पत्रिका ये आज भी चलता है बेंगॉल में ये शिषर कुमार घोस के अंदर में था अंदर में था छिषर कुमार घोस वुज़ के माराथी में थी आप केसरी का या महरटा तिलक जी के अंद फिर आपका शुधारक जो गौपालकृष्ण घोकले जी के एंदर में था कई उस्सवक्त बहुत अच्छा रोल अदा की इसके बादका हिंदूस्तान और conceived यह किसके एंडर में था जी और ईसे जो पंजाब से शुरुआ वह दिन आपका गुजरात से शुरुआत हुआ इंदू परकास ध्यान परकास और काल इन बॉंबे से शुरुआत हुआ सुम परकास बंगानी वाशी और साधरनी इन बेंगौल से शुरुआत हुआ तो ऐसे कई सारा कोनग्रेस के जो पॉलिटिकल प्रोपागेंडा है वो टोटली डेपेंड्स किसके ऊपर था अमारे प्रेस की ऊपर था तो ऐसे कई सारा important information regarding to praise कि क्या वो important acts था क्या वो important newspaper उसके regarding important sucks जो उस newspaper को चला रहे थे और बाद में जाकर के एक administration आया Lord Litton's का जो काफी draconian administration हम कह सकते हैं Lord Litton का administration Lord Litton के administration में हमारा जो इंडियन निस्पेपर है वो highly critical बना regarding मलब के उनके in human behaviors की वजह से in human treatments की वजह से और एक और आपको factual चीज़ याद होगा कि एक फेमायन आया था around 1876 से 1877 के आसपास तो इस बीच में काफी in human behaviors दिखा गया Lord Litton's का तो और देन इसके बाद वर्नकूलर प्रेस अक्ट का कानून आया 1878 में तो overall यहां तक तो था बात आपका के अर्दी regulation important newspaper और उससे related important जो सक्स हैं जो मिलब कि उस newspaper के under guidance उसको चला रहे हैं और बाद में जाकर के जब वर्नकूलर प्रेस अक्ट आया 1878 में वर्नकूलर प्रेस अक्ट 1878 का यह कानून यह आपको बहुत important है जिसको remember रखना है और इसके साथ कई सारा important इसका provisions है जो आपको remember रखना है और Lord Lytton का administration आपको remember रखना है तो वर्नकूलर प्रेस अक्ट में कुछ important जो provisions था जिसमें पहला provisions यह था कि district magistrates के पास वह important power था किसके पास DM के पास वह important power था कि किसी भी printer यह publishers के ऊपर जो मलब जितना भी वर्नकूलर जो नियूस पर है चाहिए वह हिंदी हो मराथी हो English हो किसी भी languages में हो वह government के साथ एक bond करेगी वह मलब के British government के साथ एक bond करेगी कि कोई भी मलब के news या कोई भी articles वह against ना हो मलब के government के खिलाफ ना हो और government officials के खिलाफ ना हो अगर ऐस साहता है तो फिर क्या होगा कि उनका जो जो प्रेशक्विबमेंट उसको सीज कर लिया जाईगा उनका जो deposits है उनको भी कॉइंसर्यस होगा उसमें कोई अपील नहीं कर सकता है किसी भी court of law में यह आपको remember रखना है तीसरा जो सबसे important point था इस act का कि वर्नक्यूलर जो newspaper जितनी भी अलग-अलग newspaper थी तो हिंदी हो English को छोड़ करके other languages थी उसमें क्या हुआ कि कुछ-कुछ exemptions दिया गया और English जो newspaper है उसको छोड़ करके अलग जो और भी अलग-अलग जो languages में newspaper जो छपती थी उसमें कई सारा important जो है कानून लगाया गया वर्नक्यूलर प्रेस act किता है तो ऐसी कई सारे important information जो आपको remember वर्नक्यूलर प्रेस act के जरिया कई सारा newspaper के खिलाप मतलब के कई सारा पावंदी भी लगाया गया जैसे ऐस पर example कई सारा proceedings भी शुरू हुआ जैसे सुम परकास एक newspaper था दिन आपका भरत महीर डग का परकास और समाचार इन सारे newspaper पे कई सारा important proceedings का शुरूआत हुआ इंसिडेंटली गया हुआ बाद में कि अमरीता बजार जो पत्रिका जो newspaper थी जिसको शिश्र कुमार घोष जी चला रहे थे तो रात और रात क्या हुआ कि यह जो मिलब के प्रेस है यह जो मिलब के newspaper था यह नॉर्मली बेंगॉली से यह इंग्लिश में convert हो गया due to vpa के कानून को ले करके तो बात यह था आज का हमारा के वर्नाकुलर प्रेस आट बाद में जाकर के वर्नाकुलर प्रेस आक्ट का का काफी खतरनाक तरीके से जो है इसके strong protest होना शुरू हो गया फिर finally कई सारा discrimination भी देखा गया इस प्रेस आक्ट के रिगार्डिंग जैसे के English और वर्नाकुलर प्रेस के रिगार्डिंग नो राइट ऑफ अपील यहनि डी एम का जो आक्षिन वो फाइनल हो जाएगा रातों रात फिर क्या हुआ कि लैटर में क्या हुआ कि प्रि सेंचर्शिप का कुछ कुछ नोजेश आया इसको रिपेल जा गिया और बात मिंदा कर के press commissioners को प्रॉइंट किया गया और लॉड्ड रिपिन के टाइम इसको रिपील करके भी इंप्रिजेंट एन्हीं 1883 में सुरिंद्रनाथ बैनर जी जी जो पहले हिंदुस्तानी बने फर्स्ट इंडिन जर्नलिस्ट बने जिनको जेल के पिछे डाला गया और जिनका एक एंगरी एडिटोरियल था उनके ही निस्पिपर बेंगॉली में जिन्होंने कैलकटा के आपको स्टोरी रिमेंबर रखना है जो बाल गंगर धर तिलक जी का है जोन्होंने काफी इंपोर्टेंट कॉंट्रिबूशन्स दिया हमारे इंडियन प्रेस के रिगार्डिंग बाल गंगर तिलक ने मुस्टली क्या है कि मास मुव्मेंट्स को जोड़ा जोड़ जो मिडि 1996 में अरॉंड इन्होंने सीवाजी फेस्टिबल्स का शुरुवात किया इनका जो इंपोर्टेंट न्यूस पर तक केशरी और महारट्टा जो काफी इंपोर्टेंट कॉंट्रिबूट्स की तो ओवर यह था हमारा कुछ-कुछ इंपोर्टेंट सीन कुछ-कुछ-कुछ इंपोर्टेंट बैकब्रांड रिगार्डिंग आवर डिवल्लोप्मेंट ऑफ इंडिन प्रेस अब हम बात करेंगे इंपोर्टेंट वो कॉश्चन्स का जो आज का हमारा सीरीज है तो आए बलते हैं अपनी कोश्चन्स की तरफ ब्रिटिस गॉवर्नमेंट तो सप्रेस इट्स पॉपुलारिटी एकि मैंने पहले ही बताया कि सबसे पहले कोश्चन्स को आपको अच्छे से रिडॉट करना है देन इसके साथ साथ जो जो इंपोर्टेंट कीवर्ड होगा उसको अंडरलाइन करना है और यहां पर देखा जाए कि 250 वर्ट में कहा गया मेंस के टाइम मैनेजमेंट काफी इंपोर्टेंट है कि जब भी सवाल अगर 250 वर्ट में अंसर कहे मलब के बोला जाए करने के लिए अंसर तो आपको रिमेंबर रखना है कि अरॉंड तीन से चार पेजिस का यह अंसर होना जरूरी है अरॉंड इसके साथ साथ एमर्जेंस ऑफ प्रेस इन 19th century तो यहां पर आपको एक ब्रीफ डिसकस करना होगा एक्स्प्लेनेशन देना होगा कि 19th century में प्रेस जो है उसका डेवलप्मेंट या एमर्जेंस कैसे कैसे हुआ यह आपको अंटरलाइन करना होगा इसके साथ साथ contributions to the growth of nationalism and struggle for independence in India क्या वो important contributions था हमारे इंडियान प्रेस का हमारे nationalism के लिए तो important contributions आपको डिसकस करना होगा उसके साथ साथ आपके body के sections में एक और important points आना चाहिए कि क्या वो important restrictions था by British government यह struggle क्या था important यह आपको remember रखना है और इसके साथ आपका contributions हो गया रिस्टिक्शन हो गया British government का क्या important steps and actions हो गया हमारे इंडियन प्रेस के रिगार्डिंग जिससे हमारा इंडियन प्रेस का जो popularity बल रहा था वो कम हो जाए तो ऐसी ही चंद बातों को डिसकस करते हुए हमारा introduction का section then body का section और लास्ट में आपका conclusion तो इंट्रो दिन बाडी दिन conclusion तो conclusion भी करना है तो आपको suitable conclusion करना है according to your questions यह आपको remember रखना है बात क्या जाए कि इंट्रो के पार्ट का तो first of all हमको briefly जो है explain करना है कि emergence of press in इंडिया इसका briefly explain करना है कि कहां से प्रेस का शुरुवात हुआ क्या वो important examples है क्या क्या शुरुवात हुआ कैसे कैसे हुआ कौन सा newspaper था उसके पीछे के कौन से persons थे जिन्होंने शुरुवात किया तो यह सारा कुछ important factual चीज़े बन जाता है introductions के पार्ट में बात के जाए अगर आपका body का section तो body के section में इस questions में आपको remember रखना है कि क्या वो important contributions था हमारे nationalism के लिए और contributions के साथ साथ आपको remember रखना है कि क्या-क्या hurdles क्या-क्या problems create हुई और लास्ट में list the restriction placed by the British government यनि कौन-कौन सा restrictions था जैसे आपका section 124 जो seditions का law हो गया देनिस के साथ साथ और भी बहुत सारा एक-दो restriction है जिसको हम इस answers में discuss करेंगे और finally आपको conclusions भी according to questions देना है बिल्कुल balance way में ताके एक way forward approach हो और जो positivity जाहिर करता है आपके answer में तो first of all आईए बढ़ते हैं अपनी answer writing की तरफ कि किस तरह से intro होगा किस तरह से body का section जाएगा और किस तरह से हम लोग conclude करेंगे बात करें कि आज के important questions का तो explain how the emergence of present 19th century तो इसका intro का part क्या होगा देन body का section और last time conclude किस टाइप से कर पाएगे तो अगर आप किसी भी questions का answers कर रहे हैं तो आपका flowing बहुत important है flowing that means के intro का section देना आपका body का part और last time आपका conclusion आप किस टाइप से कर रहे हैं तो around ये 250 words को आपको remember रखना है क्योंकि time management को follow करना है तो यहाँ पर पहला है कि emergence of press in 19th century यहीं कि कहां से शुरुवात हुआ कहां तक गया और कुछ important example जो आपको आपको जो है इसमें चिपका देना है means आपके introductions के part में then क्या वह important contributions था वो भी discuss करेंगे restrictions के आदा government का और conclude हमको कहते करना है तो first of all हम बढ़ते हैं अपनी important introductions की तरफ कि किस तरह से इस questions का introductions हो पाए तो बात किया जाए कि हमारे Indian press का 19th century में तो first of all इसका जो शुरुवात हुआ था आप इस तरह से कर सकते हैं कि James Augustus हेकी इन 1780 यहां से हमारा एक जो है प्रेस के शुरुवात हुआ और जो first जो newspaper था वापका बेंगॉल gadgets के नाम नाम से था जिसको Calcutta General Advertiser भी कह सकता है और इस पार्टिकुलर newspaper को जो सीच किया गया था वो 1872 में सीच किया गया था तो यह आपके एक introduction हो सकता है देन इसके साथ साथ बात किया जाए कि इस newspaper को सीच क्यों गया गया था तो British के कई सारे जो government officials थे उनको यह डर था कि कहीं हमारा जो information है काम का वो लंडन तक ना पहुंच जाए देन इसके बाद आप अपने introduction में दो-तिन पॉइंट्स यह भी लिश सकते हैं कुछ important newspaper का example जैसे आपका Bombay Herald देन आपका Calcutta Chronicles इसके साथ कई सारा और भी newspaper जैसे केसरी महा रठ्था देन इसके बाद आपका अमरिता बजार पौतरिका तो यह कई सारा important आप इंट्रोडक्शन के पार्ट में लिख सकते हैं कहां से शुरुवात था वह वह आप डाल सकते हैं और क्यूं शुरुवात हुआ और इससे British government को और British officials को क्या वो problems था तो यह आपका हो गया intro का पार्ट देन अगर हम बात करेंगे अपने body के section में कि किस तरह से body का sections को लिखा जाया इस particular questions में तो first of all contributions of Indian press अगर हम बात करेंगे कि Indian press का क्या वो important contributions था जिसमें पहला point यह होना चाहिए कि from 1817 से 1918 तक जो हमारे Indian press थी वो completely जो focus थी वो political propaganda को फैलाने में और education को फैलाने में थी तो एक तो पहला important contributions था political propaganda और education यह आपको remember रखना है यह मैं कुछ key points डिसकस कर रहा हूं इसी basis पे आपको answer writing करना जो काफी important रहेगा दूसरा जो important contributions था हमारे Indian press का वो आपका के लोगों तक connect करना masses तक पहुँचना connected to masses कह सकते हैं ने के लोगों तक पहुँचना spread होना पहुँचना इसमें आपको एक example याद रखना है बाल गंगाधर तिलक जी का बाल गंगाधर तिलक जी जिन्होंने केसरी और महारत्था नाम का newspaper को काफी अच्छे levels पे spread किया फैलाया और इनका जो newspaper था इन्होंने artisans, lower middle class workers इन सारे लोगों को जोड करके Congress के folds में लाया एक जगापे लाया गनापती festival जो 1893 में शुरुआत हुआ देन आपका सीवाजी festival 1896 में जो शुरुआत हुआ तो यह सारा important contribution है इनका इसके साथ तीसरा जो important point है spread awareness about Indian National Congress यहनी के हमारा जो Indian Press था उस वक्त Indian National Congress के जो propaganda था उसको लोगों तक फैलाने में काफी important contribution जो है दी है तो यह तीन important contribution और इसके regarding कुछ important example अब हम बात करेंगे body section में कई सारा important restriction का तो आपको पहला restriction याद रखना है कि stranding laws that is called section 124 जिसको seditions का कानून कह सकते हैं यह IPC का section है इसको आप include कर सकते हैं और second point आप include कर सकते हैं वर्ना कुलर प्रेस act 1878 यह आप include कर सकते हैं यह दो important restrictions था और वर्ना कुलर प्रेस act को हम लोग gagging act भी कह सकते हैं इसमें DM के पास यह authority था कि DM जो भी approval दे वो final होगा और उस final decisions के बाद कोई भी बंदा या कोई भी associations उसके खिलाफ नहीं जा सकता है तो यह draconian law था यह कह सकते हैं बाद में Lord Ripon ने इसको repeat किया यह सारा कहानी अलग रहेगा और उसके साथ एक और important point conclusion के conclude किस तरह से किया जाए यह काफी important section है इस questions का तो overall अगर हम बात करेंगे conclusion का तो आपको remember रखना है कि प्रेस का रोल काफी important होता है किसी भी democratic countries के national movements के लिए और एक democratic country का जो lower तबका है उसके आवाज उठाने के लिए ब्रिटिस के session में हमारा जो एंडियन प्रेस है काफी अच्छा से develop किया लोग अलग अलग तरह से contributes भी किये conclude आपको बिल्कूल एक significant वे में देना है बिल्कूल balanced वे में देना है और इसके साथ कई सारा important आप देख सकते हैं यहाँ पर जो important conclusion है कि the role of the press was significant as it acted as a breeding ground for discontinued voices of India यह अनि कई सारा जो lower तबका था lower classes थे तो उसका एक आवाज बनाई है हमारा प्रेस colonial authorities के खिलाफ British के खिलाफ तो कई सारा जो प्रोटेस्ट हम लोग रेजिस्टेट किये कई सारा important movements भी चला कई सारा important important जो है newspaper भी आया तो यह important conclusions था जो बिल्कूल आपको balance way में रखना है होब हमारा यह जो lecture आपको पसंद आया होगा overall के development of Indian press इसके साथ कई सारा important articles इसके साथ finally हमने एक discuss किया questions को और इसके regarding क्या वह important points होगा जो आपको लिखना है तो thank you so much